मैं अपने सभी मजदूर भाई बहनों को बताना चाहूंगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मुझे स्पष्ट निर्णय देके ये सुविधा सुनिश्चित की है कि 300 गाड़ियां रोज चल सकती हैं अलग अलग हिस्सों से देश के। रोज 300 गाड़ियां आपको अपने घर ठिकाने बहुत सुरक्षित तरीके से पहुंचा सकती हैं। ऐसी 1200 train हमने सुरक्षित रखी है सिर्फ आपको घर लेके जाने के लिए। पर मैं वो train पहुंचा नहीं पा रहा हूं क्योंकि कई राज्य ट्रेनों को आने नहीं दे रहे हैं। अब उत्तर प्रदेश देखिए कितनी गाड़ियां चली गई, 300 से अधिक गाड़ियां उत्तर प्रदेश चल चुकी है। बिहार में कितनी गाड़ियां चली गई, मैं समझता हूं 170 के करीब गाड़ियां बिहार चली गई।
Big point.
लेकिन पश्चिम बंगाल माननीय गृह मंत्री ने पत्र लिखने के बाद भी शुरू में तो 9 तारीख तक सिर्फ दो गाड़ियां ली थी, एक अजमेर शरीफ राजस्थान से और एक एर्नाकुलम से। जब माननीय गृह मंत्री ने चिट्ठी लिखी तो हमें बताया गया आठ गाड़ियों की परमिशन आठ तारीख को दे दी गई। अब हमें तो रेलवे में नौ तारीख की दोपहर तक पता ही नहीं था, हमें तो जानकारी नहीं थी, अब वो परमिशन क्या थी पता नहीं। खैर, पर उसके बाद आठ गाड़ियां भी अभी तक नहीं ली है, हम और पांच ही चला पाए। तो आज तक दोपहर के तीन बजे तक सिर्फ सात गाड़ियां देश के अन्य अन्य इलाकों से वेस्ट बंगाल के लिए निकल पाई हैं। गाड़ियां खाली पड़ी हैं पर हम भेज नहीं पा रहे। तो मैं हाथ जोड़ के सभी राज्यों से विनती करूंगा कि आप लोग जल्द से जल्द अपने ही लोग हैं, आपके लोग अपने घर आना चाहते हैं, उनको आप क्यों रोक रहे हैं? उनको आने दीजिए, उनको अपने घर परिवारजनों से मिलने दीजिए और मिल मिला के थोड़ा समय लगा के वो घर जाना चाहेंगे तो हम उसकी भी सुविधा बना देंगे।
Yes. जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
मैं समझता हूं अर्थव्यवस्था जल्दी पिकअप हो जाएगी, सबको काम फिर मिल जाएगा, लेकिन हम सब राज्यों ने इसके लिए मिलजुल के सहयोग करना चाहिए, एक होके काम करना चाहिए। मेरे इस बात में भी राजनीति कोई ना करे कृपा करके।
बिल्कुल।
मैं अभी भी हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि सभी राज्य अपने अपने लोगों को ले लें, अपने घर जाने दें, सुरक्षित जाने दें।
जी।
आप स्टेशन पे चेक कर लीजिए उनका टेम्परेचर, कोई सिम्टोमेटिक लगे उसको अस्पताल ले जाइए या घर जाके उनको कहिए घर में पंद्रह दिन क्वारंटाइन हो जाए। इतना तो विश्वास मैं समझता हूं अपने खुद के नागरिकों पे हम सब कर सकते हैं।